madhyapradesh में लोकसभा चुनाव चार चरणों में संपन्न हो गए हैं। चुनाव संपन्न होने के बाद भाजपा और कांग्रेस दोनों ही दल अपनी अपनी सरकार बनने का दावा कर रहे हैं। एक तरफ़ जहाँ भाजपा बासठ प्रतिशत से अधिक वोट शेयर पाने का दावा कर रही है, वहीं दूसरी तरफ़ कांग्रेस भी इंडिया गठबंधन की सरकार बनने की बात कह रही है।
madhyapradesh में भाजपा को वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव में अट्ठावन प्रतिशत वोट मिले थे। वहीं पार्टी का दावा है कि इस बार बासठ प्रतिशत वोट शेयर प्राप्त कर लेगी। बीजेपी संगठन ने इस लोकसभा चुनाव में राष्ट्रीय स्तर पर इक्यावन प्रतिशत से अधिक वोट शेयर पाने का लक्ष्य रखा था। इसके लिए हर बूथ पर 370 वोट अधिक करवाने का टारगेट दिया गया था। औसत मतदान कम होने के कारण कुछ हद तक लक्ष्य प्रभावित हुआ है, लेकिन madhyapradesh में पार्टी छियासठ दशमलव आठ सात प्रतिशत के औसत मतदान में से बासठ प्रतिशत से अधिक वोट शेयर पाने का दावा कर रही है।
हम तो प्रतिशत पे ये दूसरे लोग आ रहे होंगे, हमारा तो सदैव का लक्ष्य 400 पार का हमारा लक्ष्य है। तो हमने कहा, हमने धारा 370 को हटाई है तो भगवान रूपी जनता हमें 370 से ज़्यादा लोकसभा की कमल खिला रही, कमल का आशीर्वाद दे रही है सीटें जिताने का, और साथ साथ एनडीए की जो सीट है वो 400 पार होने का है। तो हमारी 2019 में ही तीन सौ सत्तावन से अधिक लोकसभा में सीटें थी एनडीए की, और हमें जो समर्थन मिलता था लोकसभा और राज्यसभा में, लोकसभा के अंदर जो सांसदों का अगर समर्थन देखेंगे तो वो 400 पार तो पहले ही था। तो इस बार हमने कोई अतिशयोक्ति नहीं की है, ये निसंदेह bharat की भगवान रूपी जनता हमें प्रचंड आशीर्वाद दे रही है। और आप देखिएगा 4 जून भी बहुत ही पास है और उस दिन आप देखेंगे 400 पार होगा।
वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस का कहना है कि जिस तरह वोटिंग हुई है और लोगों ने कम प्रतिशत में बाहर निकलकर वोट किया है, उससे साफ है कि केंद्र की बीजेपी की सरकार इस बार सत्ता से बाहर हो रही है और आईएनडीआईए गठबंधन की सरकार केंद्र में बन रही है।
की सबसे बड़ी मिस कॉल वाली पार्टी अपने आप को कहती है भारतीय जनता पार्टी, और देखिए कितनी डरी हुई है। अंठावन परसेंट पिछली बार मिला था और कह रही है बासठ परसेंट अब मिलेगा, मतलब चार परसेंट बढ़ेगा। उसने ये नहीं बोला है, गनीमत है कि दस परसेंट बढ़ेगा या बीस परसेंट बढ़ेगा, जैसे चार सौ पार की बातें कर रही थी, अब वो बातें नहीं कर रही है। मतलब कहीं ना कहीं अब डर बैठ चुका है, मात्र चार परसेंट बढ़ने की बात कर रही है। मैं इतना कहना चाहूँगा कि इस प्रदेश और देश के किसान, युवा, महिलाएं और हर वर्ग अब इनकी ठगी को समझ चुका है। और ये चार परसेंट की बात कर रहे हैं, आप देखिएगा इनका कम से कम बीस से पच्चीस परसेंट वोट गिरेगा पूरे देश में, और प्रदेश में जहां तक है कम से कम पंद्रह परसेंट वोट इनका गिरेगा, क्योंकि हर वर्ग अब नाराज है। और आने वाले चार जून को एक जबरदस्त इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है और इस तानाशाह सरकार की जो ये परसेंट और ये सारी बातें कर रहे हैं, ये जाने वाली है।
आप देख रहे हैं dakhal news.